हे हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने वाले हैं class 12th के political science के चैप्टर नंबर 4 शक्ति के नये केंद्र के most important question answer दोस्तों, जो कि term2exam के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। और दोस्तों ये वीडियो न्यू सिलेबस के आधार पर, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर लाइक कीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर करें ताकि हर बच्चे तक वीडियो पहुँच सके दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और सभी Important question इस चैप्टर के हैं उसे देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों है कि अमेरिका के मुकाबले कौन सत्ता के विकल्प के रूप में उभर कर सामने आया है? तो अमेरिका के मुकाबले जो सत्ता के विकल्प के रूप में सामने आया वह है यूरोपीय संघ, आसियान, भारत एवं चीन। क्वेश्चन नंबर 2, 1992 में किस क्षेत्रीय संगठन का गठन हुआ था? तो 1992 में जिस क्षेत्रीय संगठन का गठन हुआ था उसका नाम था यूरोपीय संघ दोस्तों, और ये मास्ट्रिच संधि के, मास्ट्रिच संधि के माध्यम से गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मास्ट्रिच संधि द्वारा किसे गठन किया गया? तो मास्ट्रिच संधि द्वारा गठन किया था यूरोपीय संघ का। प्रश्न नंबर 4, यूरोपीय आर्थिक संगठन की स्थापना कब की गई? तो यूरोपीय आर्थिक संगठन की स्थापना 1948 में की गई। भारत ने पूर्व की ओर देखो की नीति कब अपनाई? भारत ने पूर्व की ओर देखो यानी लुक ईस्ट पॉलिसी की जो नीति थी कब अपनाई? 1991 में। आसियान की स्थापना कब हुई? आसियान की स्थापना 1967 में हुई और बैंकॉक घोषणा पत्र के द्वारा, जी हाँ, बैंकॉक घोषणा पत्र के द्वारा आसियान की स्थापना 1967 में हुई। साथ ही दोस्तों यहाँ से आपके आसियान के जो देश हैं उस देश के बारे में भी आपसे जो है प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों मैंने पहली वीडियो बना रखी है, वहाँ से जाकर दोस्तों आप उसे देख सकते हैं। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। वर्तमान में आसियान के कुल कितने सदस्य देश हैं ये भी आपसे पूछ लेगा, ठीक है दोस्तों, तो ये भी आपको देखना है। चीन में साम्यवादी क्रांति कब हुई? तो चीन में साम्यवादी क्रांति 1949 में हुई। चीन में साम्यवादी क्रांति किसके नेतृत्व में हुई? तो चीन में साम्यवादी क्रांति हुई थी माओ त्से तुंग के नेतृत्व में। अगला है, चीन ने अमेरिका से संबंध कब बनाए? तो चीन ने अमेरिका से दोस्तों संबंध स्थापित किए थे 1972 में, और इसी के बाद दोस्तों 1972 में चीन जो है वो सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य भी बन गया दोस्तों। इंग्लैंड में यूरोपीय संघ से अलग होने के लिए जनमत संग्रह कब हुआ? तो इंग्लैंड में यूरोपीय संघ से अलग होने के लिए जो जनमत संग्रह हुआ था 23 जून 2016 को हुआ, ठीक है दोस्तों। चीन ने खुले द्वार की नीति कब अपनाई? तो 1978 में चीन ने खुले द्वार की नीति अपनाई। अगला प्रश्न है, यूरोपीय आर्थिक समुदाय यानी ईईसी का निर्माण कब किया गया? तो यूरोपीय आर्थिक समुदाय का निर्माण किया गया 1957 में। किस वर्ष यूरोपीय राजनीतिक सहयोग परिषद का निर्माण किया गया? तो यूरोपीय राजनीतिक सहयोग परिषद का निर्माण किया गया 1949 में।
यूरोपीय संघ की स्थापना किस उद्देश्य से की गई? तो यूरोपीय संघ की स्थापना की गई थी यूरोप के आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए। यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन कब शुरू किया गया? तो यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन शुरू किया गया 2002 में। आसियान के झंडे का प्रतीक चिन्ह क्या दर्शाता है? आसियान के झंडे का प्रतीक चिन्ह सदस्य देशों में एकता को दर्शाता है, जो आपस में मित्रता एवं एकता के धागे में बंधे हैं। आसियान किन देशों का संगठन है? आसियान दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का संगठन है। आसियान का विस्तृत रूप क्या है? तो आसियान का जो विस्तृत रूप है association of South East Asian nation अथवा दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन। आसियान शैली क्या है? आसियान सदस्यों के अनौपचारिक और सहयोगपूर्ण कामकाज की शैली को आसियान शैली के नाम से जाना जाता है। किस योजना के प्रभाव से 1948 में यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना हुई? तो मार्शल योजना। यूरोपीय संघ के झंडे में, ठीक है दोस्तों, यूरोपीय संघ के झंडे में बारह सितारों का क्या अर्थ है? तो बारह सितारे सदस्य राज्यों के प्रतीक को दर्शाते हैं। यूरोपीय संघ का कौन सा देश सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है? तो दोस्तों वर्तमान में यूरोपीय संघ का जो फ्रांस देश है वह सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य, इसे वीटो भी प्राप्त है। सेज का क्या अर्थ है? Special economic zone. Marshall योजना क्या थी? इसने यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन के गठन का रास्ता कैसे बनाया? तो मार्शल योजना अमेरिका द्वारा दूसरे विश्व युद्ध के बाद बनाई गई थी ताकि यूरोपीय देशों की अर्थव्यवस्था को पुनर्गठित किया जा सके, क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध के दौरान अधिकांश यूरोपीय देशों की अर्थव्यवस्था खराब हो चुकी थी। मार्शल योजना के अंतर्गत 1948 में यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना की गई, जिसके माध्यम से पश्चिमी यूरोप के देशों को आर्थिक मदद दी गई। अपनी अर्थव्यवस्था सुधारने के लिए चीन द्वारा उठाए गए किन्हीं चार कदमों को उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए चीन ने कई कदम उठाए थे, जिनमें अगर हम चार कदमों की बात करें तो दोस्तों उस उन कदमों में जो महत्वपूर्ण है वो है दोस्तों क्या गया, सदस्य देशों के आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और वैज्ञानिक आधार को तय करना। ठीक, इसके साथ ही दोस्तों चाइना द्वारा 1978 में खुले द्वार की नीति अपनाई गई। 1972 में अमेरिका के साथ संबंध स्थापित किए गए और ऐसे कई कारण महत्वपूर्ण अपनाए गए जिसे चाइना के चीन की विकास नीति आगे बढ़ी दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट, अमेरिका के मुकाबलों में, मुकाबले में सत्ता के किन्हीं चार विकल्पों की चर्चा कीजिए। तो अमेरिका के मुकाबले में सत्ता के जो चार विकल्प हैं दोस्तों, उनमें अगर हम बात करें तो सबसे पहले यूरोपियन यूनियन आएगा, दूसरा है आसियान, तीसरा चीन और चौथा भारत। इसे आप देख सकते हैं। क्लियर। इसी प्रकार 1970 के दशक में चीन के नेतृत्व वाला कौन कौन सी दो प्रमुख नीतिगत निर्णय लिए गए थे? यानी चीन के नेतृत्व द्वारा 1970 के दशक में कौन से महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए थे? तो अगर दोस्तों 1970 के दशक में चीन के हम नेतृत्व निर्णय की बात करें तो 1970 के दशक में चीन ने दोस्तों अपनी अर्थव्यवस्था और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए अमेरिका के साथ अपने संबंधों को सुधारते हुए कई अन्य महत्वपूर्ण कदम उठाए दोस्तों। जैसे 1973 में प्रधानमंत्री चाउ एन लाई ने कृषि, उद्योग, सेना, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आधुनिकीकरण के चार प्रस्ताव रखे। और ठीक इसी प्रकार दोस्तों 1978 में चाइना ने चीन के नेता देंग श्याओपिंग ने ओपन डोर की नीति की घोषणा करके चीन को महत्वपूर्ण मदद पहुंचाई थी या आर्थिक सुधार की शुरुआत भी की थी। इसके साथ देखते हैं दोस्तों हमने कि उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ अंठानवे में चीन ने क्रमशः कृषि एवं औद्योगिकरण का निजीकरण किया, जिससे विदेशी निवेशकों को आकर्षित किया जा सके। तो ये कुछ परिवर्तन थे, नीतिगत परिवर्तन थे चीन के द्वारा 1970 के दशक में जो उठाए गए थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, आसियान के कोई चार मुख्य उद्देश्य लिखें। तो आसियान के मुख्य उद्देश्य अगर हम लिखे बताएँ दोस्तों, तो आसियान का जो सबसे पहला उद्देश्य है वो क्या है? सदस्य देशों के आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक और प्रशासनिक सहयोग को बढ़ाया जाए। सेकंड है क्षेत्रीय शांति तथा सुरक्षा स्थापित करना। तीसरा है कृषि, व्यापार और उद्योग के विकास में सहयोग। चौथा है इस क्षेत्र में आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास गति में तेजी लाई जाए। ये आसियान के उद्देश्य हैं दोस्तों। ठीक है, इसी प्रकार से उन्नीस सौ सड़सठ में आसियान की स्थापना के पीछे क्या उद्देश्य थे? आसियान के गठन की किन्हीं दो कारणों को स्पष्ट को स्पष्ट कीजिए, ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, यूरोपीय संघ को अति प्रभावशाली संगठन बनाने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए। यानी वो कौन से कारक हैं जो यूरोपियन संघ को एक बहुत ही प्रभावशाली संगठन बनाते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले आपको पता है दोस्तों कि यूरोपीय संघ की अपनी साझी मुद्रा है, स्थापना दिवस है, गान और झंडा भी है। यूरोपीय संघ का आर्थिक, राजनीतिक, कूटनीतिक और सैनिक प्रभाव भी बहुत ज़बरदस्त है। यूरोपीय संघ आर्थिक रूप से बहुत बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है और यूरोपीय संघ आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक मामलों में दखल में देने में सक्षम भी है। इन सभी का उत्तर दोस्तों जो है हमारी वीडियो में उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप वहाँ से चेक कर लीजिए। प्रश्न नंबर तीस है दोस्तों, 1978 के बाद से शुरू हुई चीन की नई आर्थिक नीतियों की व्याख्या कीजिए, यानी उन्नीस सौ अठहत्तर के बाद चीन की जो नई आर्थिक नीति थी उसकी व्याख्या कीजिए दोस्तों। जैसा आपको पता है दोस्तों, खुले द्वार की नीति अपनाई गई। और उसकी अगर हम बात करें दोस्तों, सो 1982 में कृषि का निजीकरण किया गया, 1998 में उद्योगों का निजीकरण किया गया, ये सारी चीज़ें जो हैं आएंगी दोस्तों। ऐसे किन्हीं तीन प्रमुख कारकों का विश्लेषण कीजिए जो यूरोपीय संघ की एक आर्थिक संघ से राजनीतिक संघ बनने के लिए उत्तरदायी, यानी वो कौन से कारक हैं जो यूरोपीय संघ को एक आर्थिक संघ से राजनीतिक संघ बनने के लिए उत्तरदायी हैं दोस्तों। ठीक है, इसके अलावा यूरोपियन यूनियन का आर्थिक राजनीतिक कूटनीतिक और सैनिक प्रभाव, इस कथन की व्याख्या कीजिए, यानी यूरोपीय संघ का आर्थिक राजनीतिक कूटनीतिक प्रभाव है, इसकी हमें व्याख्या करनी है दोस्तों। तो जैसे अगर हम बात करें दोस्तों, यूरोपीय संघ की आसियान की जो शैली है उसमें भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाया जाता है, ये क्वेश्चन भी उसी में शामिल हो जाएगा। एक क्वेश्चन है, आर्थिक समुदाय के रूप में आसियान की भूमिका का वर्णन कीजिए। आर्थिक समुदाय के रूप में आसियान की भूमिका का वर्णन कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप आर्थिक समुदाय के रूप में आसियान की भूमिका देखें तो दोस्तों आसियान का जो क्षेत्रीय संगठन है, उन्नीस सौ सड़सठ में इंडोनेशिया, फिलीपींस, मलेशिया, थाईलैंड और सिंगापुर की स्थापना आसियान की स्थापना की थी। और उन्नीस सौ चौरासी में ब्रुनेई भी इसका सदस्य बन गया। उन्नीस सौ पंचानवे में वियतनाम, उन्नीस सौ संतानवे में लाओस, म्यांमार भी इसका संगठन बने और कंबोडिया भी बाद में इसका सदस्य बन गया, जो इसे मजबूत बनाता है दोस्तों। ठीक है, इसके बाद आसियान विजन ट्वेंटी ट्वेंटी है, इसके भी अपने कई आसियान की आर्थिक गतिविधियां हैं, आसियान शिखर सम्मेलन है, ये सब मिलकर जो है आसियान की भूमिका को बहुत महत्वपूर्ण बनाती हैं दोस्तों। ब्रिक्स की स्थापना कब की गई? तो ब्रिक्स की अगर हम बात करें जो है ब्रिक, ठीक है, यहाँ पे ब्रिक है, तो ब्रिक की स्थापना दो हज़ार छः में की गई, यानी इसमें चार देश शामिल थे, ब्राज़ील, रूस, इंडिया, चाइना। ठीक है दोस्तों, ब्रिक्स किस प्रकार का संगठन है? तो ब्रिक्स दुनिया की पांच उभरती अर्थव्यवस्थाओं ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के लिए एक संक्षिप्त शब्द है। ब्रिक्स कोई अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन नहीं है, ना ही यह किसी संधि के तहत स्थापित हुआ है। इसे पांच देशों का एकीकृत प्लेटफॉर्म कहा जा सकता है। ब्रिक्स शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस अर्थशास्त्री द्वारा किया गया? तो ब्रिक्स शब्द का प्रयोग जिस अर्थशास्त्री द्वारा किया गया वह दोस्तों दो हज़ार एक में किया गया था और गोल्डमैन सैक्स के अर्थशास्त्री जिम और ली ने इसका शब्द पहली बार प्रयोग किया। इसी प्रकार से ब्रिक्स जो है दोस्तों उसकी स्थापना दो हज़ार नौ में की गई ब्रिक्स की। ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ? तो ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन वर्ष दो हज़ार नौ में रूस के एकतनबर्ग में किया गया। दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक में शामिल होने के लिए कब आमंत्रित किया गया? तो दो हज़ार दस में दक्षिण अफ्रीका को आमंत्रित किया गया। दक्षिण अफ्रीका ने पहली बार किस शिखर सम्मेलन में भाग लिया? तो दक्षिण अफ्रीका ने तीसरे शिखर सम्मेलन दो हज़ार ग्यारह में चीन के शंघाई में भाग लिया। ब्रिक्स राज्यों ने न्यू डेवलपमेंट बैंक समझौते पर हस्ताक्षर कब किए? तो वर्ष दो हज़ार चौदह में। ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का पहला क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन यानी ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कब हुआ? दो हज़ार उन्नीस में।
वर्तमान में जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन, उससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं दोस्तों। 2021 के ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किए गए, भी ये भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा। वर्तमान में 2022 में कहाँ आयोजित किए जाएंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एनडीबी यानी न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना किसने, क्या पहले अध्यक्ष कौन थे? तो के वी कामत। रूस के साथ अपने संबंधों से भारत को किस प्रकार के लाभ प्राप्त हुए? अगला है, किस दृष्टि से ब्रिक्स भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है? इक्कीसवीं सदी के भारत के समक्ष महत्वपूर्ण चुनौतियां कौन-कौन सी हैं? किन्हीं दो का वर्णन विस्तारपूर्वक करें। प्रश्न नंबर सैंतालीस है, इक्कीसवीं शताब्दी के बदलते भारत पर एक संक्षिप्त नोट लिखें। मेक इन इंडिया योजना किसके द्वारा एवं कब लागू की गई? ये भी Important question है दोस्तों। तो ये दोस्तों इस चैप्टर के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न और इस चैप्टर के इन्हीं क्वेश्चन में दोस्तों आपको जो प्रश्न पेपर में देखने को मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दोस्तों, ताकि हर बच्चे तक ये वीडियो पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद।